असलाव अलेकुम मैं हूँ मुहम्मद रसीम शेख और इसक्ट मैं मुझूद हूँ फैर्स पूरी इंटेटर्चर्ज के बिल्कुल निज्दीक दिन ये ससाइटी है पाक वैली यहां पर आज एक नेव व्लॉग की लाउंचिंगी सहरे में नहीं है बिल्कुल आज की इस व्ल आज आएता हैं कि इस सेरेमनी में क्या कुछ होने जा रहा है और क्या अपडेट्स होंगी तो आप दे जाना कहीं नहीं है आज आपने इस लोग को शुरू से आखे तक लास्भी देखना है मुझे बतायेगा ये एक गाड़ी जो लज़क ड्राम में रखी गई है ये डिलर्स राथ के लिए ने दिलर्स राथ के लिए आखंड व्लेला ये टिलर्स राथ के लिए जी है देखे लेपर पार को तरफ से fatty 매ए ये और यह अदिन शुरू होने वाले है अजोड़ बुष्टा चूहा तो है तो इस वगत मैं बिल्कुल आज चुका हूँ अंदर और आप देख सकते हैं कि सुटिंग एरिया काफी बड़ा है डिलर्स जाद भी तादाद में बड़शे हैं और यहां पर क्या लेटर अपडेट होंगी तो बिल्कुल दिखादे हैं बाप को यहां पर इस महिल कर दो हरवान है अमिया अकिफ साथ अच्छाब अच्छाब और अच्छाब ऑफ्याजी की जाज़द से हम इनको दो अमरे के नामस करते हैं से पर सब्सक्राइब नाइन एफ सेवन सिक्स पाइब फोर थ्री टू वन इस अच्छाब आख जो हमने बेस्ट पर्फार्मर होंगे उनका रैंकिंग वाइज उनके मानिटरिंग करेंगे और उन उल्टी साइट से लेकर अर्टो तक हम उनको दुबारा देंगे जी सब्सक्राइब हमारे साज साब मुझूद हैं पार्क वैली हासिंग स्कीम के मिया अकिफ साब तो इन से बात करते हैं स्लाम लेकुं साथ ये वालेकुम स्लाम आप कैसे हैं ठीक है तो आज आज आपने ये लाउंच किये डील इसके वाले से ताहिएगा हमारे वीबस की आपे कमेंट्स का अलहमदुलिला जी सुसाइटी आपके सामने है एक साल दो मा के हरसे में हमने सुसाइटी में जितनी चेंजिंग कर दी हैं वो सब के सामने है हमारा वीजन हमारा काम या आपको नजर आ रहा है एक साल पहले यहां पर रेट तीन साड़े तीन लाक्त में मर्ला था और बाहर नहीं था आज अलहमदुलिल्ला नो नो प्लस यहां पर रेट है और प्लाट के वेलिबिल्टी नहीं है बकि आज की बात है यह दील हमें लांच किया है चार साला प्लैन पर इसमें हम 15% डाउन पर हम इसकी बुकिंग कर रहे हैं और रिमेनिंग हम ने यह अनौन्स किया है कि को बंदा अगर पोजेशन लेना चाहता है बाट बैटिंग और प् प्रफ्रेक्ट्रेंज्चर एक सब्सक्रेशर एक सब्सक्राइबर्स क्या हैं इसमें तुमां एप्लाटि नहीं होता है तो लोगों को कुलियर नहीं होता है कि अलम्द लिला जी हमने पहले देंसे डिसाइड किया था कि हम डॉयर्मेंट चार्जिज निंदर इंक्लूड करेंगे हमारा कोई वी हीड़न चार्जिस नहीं किसी इसमें डॉयर्मेंट चार्जिस नहीं रही है उसमें हमघुष प्रेज़ क्ला नान्च कररें पहली डील है माशालला हमारी बहुत कामजब गई है उसके बाद यह वह साल सुक्सेस्फॉल का जो है ना एक साल में हम जो है ना इसको दूबर अनौंस कर रहे हैं जो है जो है ना डूसरी डील बिल्कूस यह नहीं किया के लैंड मारे पास है नहीं है और हम जो है ना वह इसको अपना डिजाइन करते हैं तो डिजाइन इसलिए इस साथ से किया है कि इसको तीन फेज में हमने दिया है रोयल एवनिव का कुछ इसा डाला है था कि जो मारे पास मुझूद है उसके लावा माशलाद के एंट्र यह बहुत है जी अलाम दूल्ला यह आगे भी आपको इन्शलाद आला आफ्टर मन्स जाना यह और भी से अच्छी जो है ना वह डूल में नजर आएगी जो पीछे भी हम कर रहे हैं अभी तक जितना भी हमारा हुआ है हम उसमें यह समय लेंके अपना जो है ना जितनी लेर डलती है ना वह उसका हर एक कार टेस्ट करते हैं हम से लोग क्लाइंट सर्फ कुछते फोन करके पुछते कौल आती है तो कहते हैं जो यह जो है ना यह ब्लो ना इंतिया हुए ठीक है और बड़ा जो आना यह समय लेंके अब हम हर चीज डिलीवर करने के दर पे जा रहे हैं अभी कोई कमाई का जो आना दरिया नहीं बनाया हुआ हुआ हमने और आगे भी इंशाला तरह ही होगा जिस जो आपके रादे दर आरे हैं बड़े पुक्ता है इंशाला तो आप इस पर क्या करम प्रोजेक्ट है और इनकी ने रॉज़ जैसे के आज जै इंडियन लाइफस्टाइल के साथ इन्होंने काफी ओन ग्राउंड प्राट है क्यूंके काफी सारे डवेलपर सिर्फ फाइल्स बेचते हैं लेकिन इनका है कि हम खागस नहीं हम जमीन के टुकड़े बेचते हैं इंशाला बहुत अच्छा काम होगा क्योंकि इन्होंने सब्सक्राइब करें अपने अमाउंट प्राट का मालक मनें बहुत शुक्राइब करता हूं कि यह सब कुछ अल्ला की तरफ से ही होता है इस पे किसी का कुई कमाल नहीं होता है तो खास और यह जो बेल्टिंग है यह तो प्योर्ली एक हैर मर प्योर्ली अल्ला की तरफ से यह सारा मामला है तो दूसरी सोसाइटी के वाले से मैं यह कहना चाहूंगा कि अलहम्दिला पहले दिन से हम इधर सैटिस्वाई थे और जो मोटिवेशन हमें मिली भाई आकव सा साहर साथ से तो उसमें यह जणते हुए 1 दील को चलते हो दिख़ए एक लुए समय हम ने जो भी देख वह आलमदल्ला जो इन्हों वादा किया वह इन्होंने करके दिखाया यह कहता हूं कि यह मिनत करता हो कामयाव होता है हो आपके मिनत का सीलाइग इसमें तो मेंत कुछ कह सकते इसमें तो जी अल्ला की तरफ से एक अनायत है अब बाकी है कि मेनत तो अब शुरू होगी तो सब्सक्राइब अच्छा यह बेसिकली तीन व्लॉग हैं जिसमें से एक व्लॉग डिवैल्प हो चुका है उसमें से भी यह डील का कुछ इसा आएगा और एक जिस जगह भ तीसा ब्लाग जो है ना सेंटर लेवी निव वह आपका जो ब्लाग त्यार हो रहा है ना उससे बिलकुल मुलिक है और यह सारे ब्लाग आपस में जुड़े हुए है तो यह बड़ी अच्छी बात है क्योंकि यह गुजश्टा दो तीन सालों से एक ट्रेंड चला हुआ है क एक एक परसंट हमारे पास मौजूद है लैंड बाकी हम ले रहे हैं वह आपको इन्शाला जल्द खुछ खब्री सुनाएंगे तो वह अलाम दो भी इन्हों ने पर्चेश करके आपने खुद भी सुना है कि वह हंडर परसंट जो है ना दूसरा यह है कि इन्होंने का है कि दिल जो है न एक हजार एक भी प्राङड नहीं होगा हजार के अंदर ही रहेगा और एकटर हजार प्राइट तो कुछ भी नहीं है अगर हजार प्राइगा तो इसमें इमिशाला हैं में लोग में बीड़िट की बात करते हैं मैं करता हूँ एक है उन आए गार फरफ्री तुम लाजीदनकुम हदरातِ करामी गदर जैसा कि हम सब को ये बात मालूम है कि आज हम यहाँ पर पाक वेली की जो नई डील है उसकी लाउंचिंग के हवाले से यहाँ पर इकटे हुए है और मिया आकिफ साब आप से गाहे बगाहे हम कलाम हो रहे हैं मिया आकिफ साहिब से हमारा जो रिष्टा है जो नाता है वो नया नहीं है और पाक वेली के हवाले से ही नहीं इसका आगास हुआ बलके मैं मिया आकिफ को एक अरसा दराज से जानता हूँ मुख्लिफ जगों पर एज रियल स्टेट डीलर हमने मिलके काम भी किया है हमने एक दूसरे के साथ कारोबारी मामलात को भी किया मैं यह यहां पर बात को बियान करना जरूरी समझता हूँ कि अल्ला के फद्ल करम से बहुत कम ऐसे लोग है कि जिस तरह की डिलिंग मिया आकिफ साहिब की है अपनी कमिट्मेंट को पूरा करने वाले अपनी बात पर वेहरा देने वाले और फिर जब हमें यह पता चला कि आपने मिया उस्मान साहिब के साथ इस सूसाइटी को टेक ओवर किया है तो हम अल्ला के फद्ल करम से उनके हुकम पर लिएग कहते हुए فوراں سے پہلے ان کے پاس پہنچے ہیں اور میں یہ بات یہاں پر بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں کیونکہ ایز ایڈیلر بیم یاکیف صاحب بہت عرصہ دراز اس فیلڈ میں کام کر چکے ہیں پھر ہم نے ایک دوسرے کو سمجھنے میں سمجھانے میں بہت سیاسی باتیں جو کسی ڈیویلپر کے لیے ناممکن ہیں انہوں نے اس بات کو بڑے اچھے اور احسن طریقے سے سنا اور پھر اس کے اوپر عمل کرنے کا ہم سے بادا کیا اور آج اللہ کے فضل و کرم سے اس کی عملی تصویر یہ آج کا فنکشن ہمارے سامنے ہے مثال کے طور پر میرے تجربے میں پورے پاکستان میں کوئی ایک ایسا پروجیکٹ موجود نہیں ہے جہاں بھی آپ ندب دھوڑالیں ہم کسی کا نام نہیں لیتے کسی پر تنقید نہیں کرتے کہ جو اون گراؤنڈ پلوٹس آفر کرے اور چار سال کے پیبل پلین کو آفر کرے میری نظر میں تو پورے پاکستان میں کوئی ایک ایسا پروجیکٹ نہیں کہ پیمنٹ وہ چار سالوں میں آپ سے وصول کریں گے اور آپ کو پلوٹ وہ اون گراؤنڈ دیں گے پھر یہ ماضی قریب میں ہی ہم باہی مل کر بیٹھے میں نے بھی یاکیف صاحب سے یہ پرسنل ریکویسٹ کی کہ اگر ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم کاغذ نہیں پلوٹ سیل کرتے ہیں ہم حقیقت کو سیل کرتے ہیں جھوٹ نہیں ہم بولتے پھر کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ وہ لوگ جو بیلٹنگ کی اماؤنڈ کے ساتھ پوزیشن کو جمع کروا دیں ہم ان کو پھر پوزیشن سال کی کمیٹمنٹ کیوں کر رہے ہیں کیا ایسا ممکن نہیں کہ وہ لوگ جو پوزیشن کی اماؤنڈ جمع کرائیں ہم ان کو تھوڑے عرصے میں پوزیشن دے دیں میں سمجھتا ہوں پروپٹی کی فیلڈ میں میاں عاقیف صاحب نے ایسا سنگے میل اس کو دیکھ کر دیا ہے کہ جس کو کروز کرنا کسی کی عباس کی بات نہیں ہے انہوں نے ماری بات پر لبیہ کہتے ہوئے اس بات کو اناؤنس کیا کہ وہ لوگ بلکہ آپ کے سامنے میں کر چکے ہیں کہ وہ لوگ جو بوکنگ کے ساتھ اپنی پوزیشن فی بھی سمجھن کے بعد پوزیشن فی بھی بیلٹنگ اماؤنڈ بھی جمع کرائیں گے ان کو بدین منت انشاءاللہ ہم پوزیشن بھی دینے کو تیار ہیں تو ہم اللہ رب العزد دعا ہیں کہ اللہ رب العزد جو آپ کے سامنے کمیٹ پرس کی گئی اس کو پورا کرنے کی اور ان کو دن چگنی رات چگنی ترقی اطاف فرمائے واہ رضا وانا الحمدللہ رب العالمين جیتو ویورز آج کا ویلوگ آئی ہوب کہ آپ کو بہت اچھا لگا ہے اس کے لئے یہ کہ آج ہم نے اس ویلوگ میں دکھایا کہ پاک ویلی ہاؤسٹنس کی کے اندر جو کچھ نئی اناؤنسمنٹ ہوئی وہ بھی آپ نے بالکل سنی ہے اور دیکھی بھی ہے اور جو نیا بلوگ لاؤنج کیا اس کے حوالے سے بھی تمام کی تمام اپ ڈیٹس موجود ہیں اس ویڈیو کے اندر اور دوسرا یہاں پر لوگوں کو عمرے کی ٹکٹ دیئے گئے گاڑییں دی گئی گاڑی بھی آپ نے دیکھے کہ جن ڈیلر ہزارتوں ملی ہیں ان سے بھی ہم نے گفشپ کروائی اس کے علاوہ ہم نے سی او کے ساتھ بھی آپ کی گفشپ کروائی آئی ہوب کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ لازمی جو ہے سیٹس فائیڈ ہوں گے اس کے علاوہ پاک ویلی میں اگر آپ اپنا پلوٹ بک کروانا چاہتے ہیں اون سکرین جو ہمارا نمبر چل رہا اس کے اوپر رابطہ کر کے بلکل آپ مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے اور اپنا پلوٹ بھی بک کروانا سکتے اسی کے ساتھ جائے چلوں گا دعوی میں یاد دکھی گا اپنا بہت سا خیال دکھے گا لنے کے بعد